प्रिश्री मंत्री नरेंदर तोमर जी का एक पत्र आया है और उस पत्र में इतनी चीजें हैं कि उसका जवाब देना है अब मैंने गिना तो उस पत्र में 20 जूट निकले है आपको जवाब देने में थोगा देर हो गई मैंने कहा तकल सुबह बताऊंगा क्योंकि यहां किसान संग्ठनों की देश के सुख्यात वकीलों के साथ मीटिंग है जिसमें दुश्यांद दवे हैं प्रशांद भूशन हैं एचस फुलकाजी हैं और कई अन्य वकील हैं इन सब के साथ एक मीटिंग है तो उसके लिए मुझे दिल्ली आना पड़ा है इसलिए दिल्किन्मानियए नरेंद्र तोमर जीने किसानों के नाम यह जे आर्ट पेज की चिठी लिख्यें वैसली बहुत नंभी होती है आरट पेज की चिठी लिख्यों और मुझे लगता हैं अगले कुस्दिनों में ये क्रोडों पंफलेट बना के गाऊं में बाटी जाएगा जरूरत हो तो यूट्यूब फेस्बुक के अंदर दुबारा देख लीजिएगा एक एक पेज वाइज में आपको बताऊंगा कि इस चिठी में क्या जूट है कहते हैं किसान भाईयों और बहनों के नाम एक पत्र पहले ही पेराग्राफ में तो जूट बताईए शुरू में पहले पेराग्राफ में क्या कहते हैं बीते कई दिनों में राज्यों में किसान संग्ठनों से मेरी बाद सुट होई है कई किसान संग्ठनों ने इन कृषी सुधारों का स्वागत किया है वे इससे बड़े खुश हैं किसानों में एक नई उमीद जगी है शुरू में ही जूट अरे देश में एक किसान संग्ठन मिल नहीं रहा जो इसका समर्थन करे खुद आपका RSS से जुड़ा हुआ किसान संग्ठन भारतिय किसान संग्ठन वो इसका समर्थन नहीं कर रहा और आज भी क्या कहता है हाँ इसमें कुछ अच्छी बात ने तो होंगी जरा देख लीजिए स्वागत वो भी नहीं कर रहा कौन से किसान है भाई जिसमें आशा की किरन जगी है पिल्कुल शुरुआत से ही जुट करना अगर इतनी है सर इतनी आशा की उम्मीद जगी है इतना ही सब अच्छा है तो चिठी काय को लिख रहे हुआ फिर ये तो लफ़ाजी है दूसरा कहते हैं इसी में किसानों के उधारन लगातार मिल रहे हैं जिन्होंने नए किर्शी कानूनों का लाब उठाना शुरू कर दिया आप जानते ही हैं कि सरकार ने मोदी जी ने अपने मन की बात में पिछले महीने दो तीन किसानों का नाम लिया था और कहाता देख ये तीन किसानों को फायदा हो गया देश में चौदा करोड से ज़्यादा किसान परिवार है और देश का प्रधान मंतरी देश का क्रिशी मंतरी दो तीन केस बताते हैं कि इसमें फायदा हुआ और पता है मजे की बात क्या हुई जिनका इन्होंने नाम लिया उस किसान ने मैंने पर पिसली फेस्बुक लाइव में आपको पेपर की क्लिपिंग दिखाई थी उस किसान ने कहा कि मैं इन क्रिशी के सुधारों के खिलाफ हूँ मैं इसका विरोध करने के लिए दिल्ली आउंगा मेरा नाम लेके प्रधान मंत्री ने बदनामी की है दूसरा चोटा जूट चोटा और टुच्चा जूट जिसको कहना चाहिए वो है वो कहते हैं दिल्ली और आसपास के क्षेतर में जूट की दिवार बनाने की साज़िश रची जा रही है इसके लिए वो आपको चुठी लेता है अगला पेच टुशी मंत्री के तौर पे बड़ी संतोश की बात है कि नए कानून लागू होने के बाद इस बार MSP पर सरकारी खरीद के पिछले सारे रिकॉर्ड तूट गए है पहली बात साब अगर पिसले सारे रिकॉर्ड तूट गए है तो थोड़ा आकड़े दे दीजिए कहां किसी रिकॉर्ड तूटे हैं कहां तूट कैसे तूटे हैं अगर उससे बड़ी बात इसका जूट यह है नए कानून लागू होने के बाद इशारा क्या कर रहे है कि यह कानून ऐसे है जिनकी वजह से ही इस बार MSP की खरीद ज़्यादा हुई कानून में और MSP में खरीद में लिंक क्या है इस वक इस साल आप जो कर रहे हैं क्या आप मेरे को एक चीज़ बता सकते हैं जो इस नए कानून के कारण आपने किसान को पहले से ज़्यादा MSP दी सच बात ये है कि इस बार इतना दबाव है आपकी सरकार के उपर इतना बड़ा जूट बोल के फस चुके हो किसानों की विरुद इतना बड़ा पंगा ले चुके हो इस साल आप किसी तरह से इसको ढखने की कोशिश कर रहे हो हरियाना में कर रहे हो ने नी बाजरा खरी देंगी इस साल तो सब कुछ करोगे इसका कानून से कोई मतलब नहीं है क्योंकि ये कानून गवबढ़ है क्योंकि किसान आपके खिलाफ है इसलिए परदा डालने के लिए इस बार ढखने के लिए आप भाग भाग के MSP पे करीद कर रहे हो किसे उल्लू बना रहे हो सर्थ चौता जूट इसी पेज़ पे जिस सरकार ने किसानों को लागत का डेड़ गुना MSP दिया है ये जूट है कितनी बार हम बताएं स्वामी नाथन कमिशन ने कहा था संपून लागत का डेड़ गुना दीजिए आपने वैसा नहीं किया आपने खुद इसकी मांग की थी आपकी पार्टी ने इसकी मांग की थी आपके नेता ने इसका वायदा किया था और बाद में स्वार्गी अरुन जेतली ने आके इसके फॉर्मूला ही बदल दिया हाथ की सफाई कर दी संपून लागत की बजाए आशिक लागत का डेड़ गुना दी दिया अब कोई कहेगा चलिए साब आशिक लागत का तो दिया आशिक लागत का डेड़ गुना तो कॉंग्रेस सरकार भी दे रही थी आप से ज़्यादा दे रही थी कई चीजों के अंदर तो सब में नहीं कुछ में आप से ज़्यादा दे रही थी आशिक लागत का डेड़ गुना देना कोई उपलबदी नहीं थी आंशिक मतलब A2 प्लस FL का डेड़ गुना दे रहे हो, संपून मतलब C2 का डेड़ गुना देना चाहिए था, अगर संपून का देते तो गेहूं के कीमत, गेहूं की MSP इस वक्त पच्छिस सो के करीब होती है, तो ये बात जूट है, चौथा जूट, पांचवा जूट इस प ये कहते हैं, APMC मंडियां इस कानून की परिजी से बाहर, APMC मंडी का इससे कोई मतलब ही निन कानूनों से, अरे, सारे कानून का जो दूसरा कानून है आपका, उसका मुख्य उद्धिश्य ही APMC के सामने एक प्राइवेट मंडी खड़ी करना है, APMC मंडी परिजी से बाहर कै से, APMC मंडी को ठप करने के लिए कानून बना है, और आप कह रहे हो, परिजी से बाहर है, परिजी से बाहर का मतलब, कि हाँ APMC मंडी का ये दायरा है, उसके बाहर हम दुकान करेंगे, साब हम तो बाहर वाली दुकान की बात कर रहे हैं, अंदर वाली दुकान से हमें क्या मत पतारेवा, एपी एमसी मंडी से सीधे सीधे मतलब है, एपी एमसी को बाइपास करने के लिए बना है, आप कहिए कि हमने साब बाइपास की सड़क बनाई है, इसका गाउं से हमारा कोई संबंद नहीं है, अरे गाउं में ट्रेफिक कम करने के लिए तो आपने बाइपास बना च्छटा जूट कहते हैं कि कोई लोग कांट्रेक्ट फार्मिंग के मामले में किसानों के लिए मूल्य की को गारंटी नहीं है ऐसा आरोप लगाया जा रहा है और यह कहते हैं एग्रिमेंट में प्रिशी उपज के खरीद मूल्य दर्ज किया जाएगा तो मर्जी ऐसा जूट पूलते हैं अच्छी बात नहीं है किसान क्या कह रहा है कि किसानों के लिए न्यूंतम मूल्य की कोई गारंटी नहीं हम क्या कह रहे हैं कि जो कांट्रेक्ट है कांट्रेक्ट में कोई किसान बाजार में चल रहा है मान लिजे गहूं का रेट उननिस सो रुपया अगर कोई क कहती है इस नीचे का कोई सौधा नहीं हो सकता गई ल vibration। कि इस सर्कार जबाब यह देते हैं कि मुल्य को दर्ज किया जाएगा धो लिखा जायेगा संधाल्य लिखा जाएगा न Christ हम पूछ रहे हैं हम पूछ रहे हैं, क्या कोई कम से कम मूले फोगा हमारी बात पर जुट बोल रहे हैं ना. साथवां जुट, कहते हैं कि आरोप है कि इन कानूनों को लेकर सवाह मशुनाहिया चर्चा नहीं की गई है. फिर ये कहते हैं दो दशकों तक भी चारवी मर्श हुआ है। क्या भी चारवी मर्श खुद बता रहे हैं। तीन कानून बनाने से पहले क्या आपने किसान संगठनों से राय बात की? इस देश के चार पात सो किसान संगठन हैं, हजार किसान संगठन होंगे? आपने क्या उनसे बात की? इसका जवाब क्यों नहीं दे रहे? आपने सरकार ने अपनी कमीटियों से राय बात की? ये तो उस आप एक 2011 की कमेटी भूल गए, क्योंकि उसके अध्यक्षर, उस समय गुजरात के मुख्यमंत्री हुआ करते थे, आपको पता है न, 2011 में गुजरात के मुख्यमंत्री कौन थे, मैं याद दिला दू, उनका नाम भी नरेंद्र है, नरेंद्र मोदी, आप भूल गए, उस कमेट ने कहा था, MSP को कानूनी दर्जा दिया जाए, इतनी सारी कमेटियां गिना दी है, आप नरेंद्र मोदी जी की कमेटी भूल गए, दिक्कत हो जाएगी, नरेंद्र मोदी जी, ऐसे मत किया कर, सवाल कमेटियों का नहीं है, सात्वा जूट ये है, कि आपने किसानों से, किसा हो रहा था, उस वक्त आपने राय की या नहीं की, ये सवाल है, सिधा जवाब दिया कीजिए ना, आठवा जूट, कहते हैं, हमारी सरकार MSP कभी बंद नहीं करेगी, MSP जारी है और जारी रहेगी, कितना सफाई से कह रहे, जारी है, जारी है, जारी रहेगी, ये बिलकुल सरकार 23 फसलों की घोशना करती है, MSP उस पर गोशित कर देती है, खरीदती है दो या ढ़ाई, तो पहले भी दो या ढ़ाई खरीदते थे, आज भी दो या ढ़ाई खरीदेंगे, कल भी दो या ढ़ाई खरीदेंगे, और ये तो कहीं नहीं कहा है, कि जितना आज खरीदते है उतना ही खरी देंगे, तो MSP रहेगी, कागज पे MSP रहेगी, कागज पे दिल्ली के अंदर कानून है कि आप सड़क पे सिगरेट नहीं पी सकते, सारी दुनिया पीती है, कागज पे कानून है, रहा है, रहेगा, सवाल ये नहीं है, मंत्री जी किसान जानना चाहते हैं कि आज MSP की व्यवस्था का फाइदा जहां-जहां मिलता है, क्या वो जारी रहेगा, उस तरपे जारी रहेगा, और भविश्य में जिनें नहीं मिलता, उन्हें मिलेगा य है? नहीं मिलेगा, MSP की व्यवस्था का मतलब यह नहीं है कि दिल्ली में आप एक कागज पर साइन करके भूल जाओ, MSP हो गई, यह डिकलेर हो गई, MSP व्यवस्था का मतलब है कि आप MSP को MSP पर खरीद करो, यह सुनिश करो कि किसान MSP से नीचे नहीं बेचेगा, यह आना पहले थी, आपकी सरकार आने से पहले भी नहीं थी, आपकी सरकार के 6 साल में भी नहीं रही है, और सपष्थ है, आगे भी नहीं रहे делать me ये था आठवा जूट, नौवा जूट, हलके हाथ से उन्होंने कह दिया कि नरिंद मोदी जी की सरकार किसान कल्यान उनके जीवन के सबसे एहम प्रतिबदताओं में से एक है किसानों की आए बढ़ाने, किसानों की आए बढ़ाने, मिरी आख वहां पे रुप गई याद है ने आपको एक बहुत बढ़ा जूट, किसानों की आए दोगनी करने वाले थी ये लोग दोगनी करना अब मेरे ख्यान में लिखना भूल गए, कहीं कहीं शरम आ गई हो किसानों की आए बढ़ाने, दोमर जी, बता दीजी न पिसले 6 साल में कितनी बढ़ी है सन 2016 में प्रधान मंत्री जी ने 28 अक फरवरी 2016 को प्रधान मंत्री जी ने गोशना की थी कि 6 साल में हम किसानों की आए दोगना कर देंगे, अब उसको साड़े पांच, साड़े चार साल हो गए आप कहते हैं किसानों की आए बढ़ी है, जी आए आकड़ा दे दीजिए न, पता तो लग जाए कि आपने जो 6 साल में दोगना करनी थी, यानि कि 100 परसेंट बढ़ानी थी अब तक आपने 75 परसेंट बढ़ा दी, 60 परसेंट बढ़ा दी, 50 परसेंट बढ़ा दी अरे 30 परसेंट बढ़ा दी आपने, हिम्मत हो तो आकड़ा दीजिए न, काई को जूट सरकार है दस्वा जूट फसल बीमा का कवच, कह रहे हैं आपको इतने शांदार हमने काम कियें फसल बीमा का कवच, आपको प्रकृतिक आपदा से बरबाद हुई फसल की भरपाई करता है आपको पता नहीं था, देश के सारे किसानों कोई फाइदा मिल गया है तोमर जी, सच ये है, कि फसल बीमा योजना फ्लॉप हो चुकी है खुद गुजरात ने, और किसी की बात नहीं कर रहा, मुतोमर जी विपक्षी दलों की सरकारों की बात नहीं कर रहा प्रधान मंत्री माननिय मनरेंद्र मोदी जी के अपने ग्रह राज्य गुजरात जहां बीजे पी की सरकार है उसने इस साल से प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना को बंद कर दिया है कह दिया है कि गुजरात में हम लागू नहीं करेंगे योजना फेल हो गई है और प्रमान देने की ज़रूरत है उसके बाद आप कहते हो कि फसल बीमा का कवच सबको कवर कर रहा है शरम नहीं आती आपको इस तरह की बाते करते हुए जब फसल बीमा योजना लागो हुई थी उस दिन सरकार ने गोशना की थी बज़के मंत्री ने बोला था कि अब तक केवल 22-23 प्रतिशत किसानों को मिला है इस साल 30 प्रतिशत हो जाएगा अगले साल 50 प्रतिशत हो जाएगा और उसे स्लोली हम पूरे किसानों को पूरा कर देंगे तो उमर जी अगर हिम्मत है तो मुझे आकड़ा बताईए कि आज देश के कितने किसान कवर हो रहे क्या 30% किसान भी कवर हो रहे हैं इस देश के चार साल लागू होते हुए हो गया इस योजना से बड़ी-बड़ी कंपनियों को फायदा हुआ प्राइवेट निशूरेंस कंपनियों को फायदा हुआ किसानों को क्या मिला 11 जूट कितनी बार ये जूट बोला जा चुका है अब एक किसानों को ये दिक्कत थी कोल स्टोरेज नहीं थे, गोदाम नहीं थे, प्रोसेसिंग सेंटर नहीं थे अब एक लाख करोड रुपए का क्रिशी इंफ्रास्ट्रेक्चर फंड बनाया गया सुनके कितना अच्छा लगता है, एक लाख करोड रुपए, काफी पैसा होता है तो ऐसा लगता है कि अभी फंड हो गया, अब किसानों के लिए सुविधाएं बन रही है कहां है जी वो फंड? आज तक इस एक लाख करोड में से कितना पैसा किसानों की सुविधाओं के लिए इस्तेमाल हुआ है और उसमें से भारत सरकार ने कितना लगाया है सरकार का पैसा नहीं है इधर उदर के पैसे को एकठा करके बोल रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर फंड हो गया और इसमें से कितना खर्च हुआ है अगर आप इमानदार होते तो मर जी, तो आप कहते एक लाख करोड रुपे का फंड बनाने का लक्षे था हमारा अब तक हमने इसमें से पांच हजार, साथ हजार, आठ हजार, दस हजार किया है बार बार एक लाग करोड को क्यों दोर आते हो, आदत हो गई ये सरकार की, जूट है बस फैकते जाओ, फैकते जाओ, कभी ना कभी लोगों को यकिन होई जाएगा कि चल रहा है, बारवा जूट, बारवा जूट वो कहते हैं, पलट के देखी हमसे ही कहते हैं, हम इनसे पूछ रहे थे, कि आप एक किसान संग्ठन का बता दीजे, जिसने इसकी मांग की हो, इन कानूनों की, अब वो पलट के हमको कह रहे हैं, बीते बीस पच्चिस वर्षों में किसी किसान नेता या संग्ठन का एक भी वक्त तब बे दिखा दें, जिसने कहा हो कि किसानों को अपनी उ पाज जोड के बता रहा हूं, किसी ने नहीं का मैं तो बार बार कहता हूं, ये बंडी तो हमारे सर पे चपर है, तोटा हुआ है, लीक करता है, हम परेशान हैं, लेकिन आप तो चपर हटा रहे हो, आप मुझे ये बताओ कि किसी नेता ने कहा हो कि मेरा चपर लीक कर रहा है APMC में रिफॉर्म होना चाहिए अरे भई क्या रोप है मैं तो बार-बार कह रहा हूँ इस मंडी वेवस्था में सुधार होना चाहिए सारे किसान कह रहे हैं सारे किसान संक्टन कह रहे हैं पर आप सुधार कर रहे हैं या बिगाड कर रहे हैं आप मुझसे पूछ रहे हो, ये लोग मानते हैं कि मरीज बिमार है, हाँ भाई मरीज बिमार है तो अगर आप ये जहर का injection क्यों लगा रहे हो, जहर की injection के लिए हमने कभी हा नहीं की है बेकार की बातों पर क्यों बहस करते हो जी मरीज बिमार है, APMC विवस्था में सुधार होना चाहिए, किसी ने ना नहीं की है सवाल ये है कि आप जो injection लेके आए हो, इसकी मांग किसी ने की थी या नहीं की थी ये जहर का injection है, दवा नहीं है, असली समस्या ये है इदर दर की बातें क्यों कर रहे हैं? तेरवा जूट, अब वो कह रहे हैं कि पिसले छे महीने में हम करोडों किसानों तक इस बात को लेके गए डेड़ लाख ट्रेनिंग और वेबिनार सेशन के जरिए किसानों से जुड़े विभिन अमामलों और नए किशी कानूनों के प्रावधानों पर चर्चा की डेड़ लाख वेबिनार, वेबिनार मतलब इंटरनेट के उपर वेब में बैठके जूम कॉल में जाके लोग बात करते हैं डेड़ लाख वेबिनार हुए थे, जी आपने देखा, जो किसान मेरी बात को सुन रहे हूं आप जड़ा नोट कीजिएगा और अगर आप खुद उस वेबिनार में शामिल हुए हूं ऐसा करना इस फेस्बुक के उपर आप दनाक से लिख देना, हाजी वेबिनार हुआ था, मुझे आमन्तित किया गया था फला तारीक को यह मुझे आया था, नोटिस आप बता देना, कहां ही वेबिनार होते हैं, अपने लोगों को बैठा के कुछ बात कर लेते हैं, अरे भाई, आपका अपना संगठन नहीं कहता है कि हमें इसमें शामिल किया गया, भारतिय किसान संग कहता है, हमसे राय नहीं कोई खुला पब्लिक नोटिस गया हो, कभी भी कि कोई किसान चर्चा करना चाहता है, इस वेबिनार में आईए मेरे को दिखा दीजिए, कहीं नहीं हुआ, किस चीज की बात कर रहे हैं, क्रिपया आप इन चीजों को सारजनिक कीजिए, डेड़ लाख जो आपने वेबिनार कर दिये, कौन किसान आए इसके अंदर, बात तो पता लगनी चाहिए, योहीं जूट पेलते जाते हैं, फिर इनके टीवी पे आगे लोग बोलते हैं, अंदाजा लगा के अच्छा डेड़ लाख हैं, तो उसको साठ से गुना कर दो, नब्बे लाख किसानों से हमने चर्च किया अरे, नब्बे लाख किसानों से अगर चर्चा करते, पूरे देश को पता लग जाता, चौद्वा जूट, कहते हैं, APMC को और अधिक मजबूत किया जा रहा है, पहले कहते हैं, कि इन तिनों कानूनों का APMC की मतलब नहीं है, अब कहते हैं, APMC को और मजबूत किया जा मतलब कि जब किसी को आप मार रहे हो, तो साथ में ये कहो, इन्हें और अधिक स्वस्त किया जा रहा है, इनके लिए कितने शांदार काम किये जा रही हैं, और उसके प्रमान क्या है, कि आपको एक और विकल्प भी, खुला बाजार आपको विकल्प देगा, खुला बाजार विकल्प देगा नहीं देगा इस पर बहस हो सकती है इससे APMC मजबूत कैसे होगी आपके ही लोग जो तरक देते हैं वो कहते हैं कि APMC सड़ी गली है इसमें दिक्कत है इसलिए हम सामने व्यवस्था खड़ी करेंगे जो कि लोग APMC से बाहर जाएंगे और उन्हें बेहतर दाम मिलेगा वो बात सच है ने इस पर बहस हो सकती है लेकिन इससे APMC कैसे मजबूत होगी इतना बड़ा जोट लगा दिया साथ-साथ पंद्रवी बात कहते हैं कि किसान और वैपारी के बीच एग्रिमेंट सिर्फ उपजगा होगा कि कॉंट्रेक्ट जमीन का नहीं होगा कॉंट्रेक्ट फसल का होगा डर किस बात का है डर इस बात का है कि उसमें साफ साफ प्रावधान है कि अगर किसी कंपनी ने आपकी जमीन पर इन्वेस्टमेंट निवेश किया है तो वो contract खतम होने पर अपने पूरे निवेश का पैसा वापिस कर सकेगी उसके लिए जो कुछ भी जरूरी होगा कर सकेगी यानि कि company कहती है मैंने आपकी जमीन पे 10 लाग का खर्च किया अब आप मेरे को 10 लाग वापिस करो contract खतम हो गया आपके पैसा है नहीं तो आपको जमीन बेच के वापिस करना पड़ेगा यह है तो जो सच है उसका जवाब दीजिए न जूटी बात बता के फिर उसको जवाब देने का क्या पायदा एक पंक्ती वैसे मेरे लिए भी एदेश का दुर भाग गया है कि आज अपने आपको निट्रल बताने वाले और बुद्धी जी भी मानने वाले पता नहीं किसको आप इशारा कर रहे हैं लेकिन अगर इशारा मेरे पे है क्योंकि आपके मंत्री ने और योगी आदित्तिनात ने मेरा नाम लेके बातें बोली थी तो भाई बता दूं कि मैंने हमेशा कहा है कि APMC व्यवस्ता में सुधार होना चाहिए आज भी कहता हूं सुधार होना चाहिए लेकिन आप जो कर रहे हैं सुधार नहीं बिगाड़ है रिफॉर्म नहीं डी फॉर्म है आगे वो कह रहे हैं कॉंग्रेस के बारे में आम आदमी पार्टी के बारे में अकाली हूडा कमीटी अब ये जाने आपस में निप्टेम का दंगल है मैं इसको न जूट मौलता ना सच बोलता इससे अपने को कोई मतलब नहीं है पंद्रवाँ जूट वो था अब सोलवाँ जूट ये इन पार्टी का आपस में इसको मैं गिनाई नहीं करता पंद्रवाँ जूट मैंने आपको बताया था सरकार जो कह रही है कि जमीन कैसे चली जाएगी सोलवाँ जूट वो किसान संगठन जो दो तीन महीने पहले तक इन सुधारों का समर्थन कर रहे थे हमारी सरकार को बधाई दे रहे थे अब अचानक प्रदर्शन क्यों करने लगे कौन से किसान संगठन है नाम दे दीजिए दो तीन महीने पहले जो किसान संग्ठन अकाली दल तो आपका सपोर्ट कर रहा था लेकिन कौन से किसान संग्ठन थे जो इस सधारों का समर्थन कर रहे थे सच बात यह है अकाली दल के नजदीक या उनके साथ बाचीत रखने वाले जो संग्ठन थे बीके यूराजेबाल पक्राब वो पहले दिन से इसका विरोध कर रहे थे किसान संग्ठन समर्थन नहीं कर रहे थे पार्टियां समर्थन कर रहे थी किसान संग्ठन का नाम आप क्यों ले रहे हो कौन किसान संग्ठन ने जो तीन महीने पहले इसका समर्थन कर रहे थे और राजप्रदर्शन कर रहे हैं, नाम बताईए नाब उसका सत्रवाँ जूट कि अब कई ऐसे राजनेतिक स्वार था गए हैं अन्न दाताओं के पीछे चिप कर अपने राजनेतिक स्वार के लिए हिंसा अराजकता को पल दे रहे हैं नाम लोना जी हिंसा फैलाने के अपरादियों को दुरंद छोड़ने के लिए दबाव बना रहे हैं अरे एक संग्ठन ने Human Rights Day पे किया था पंजाब के किसान संग्ठनों ने एकदम बयान दे के कहा कि ये किसानों की मांग नहीं है आप अलग से अपनी मांगें उठाइए ये किसानों का नहीं है हमारा बिल्कुल क्लियर मेरे 50 उपीनियन हो सकते हैं मेरे C.A. के बारे में उपीनियन हो सकता है कश्मीर के बारे में हो सकता है लेकिन ये आंदोलन उनका नहीं है ये आंदोलन केवल और केवल किसान के मुद्दे का है इस आंदोलन पे टेवल पे एक ही सवाल है मोदी जी जो आप तीन कानूनों की गिफ्ट दे रहे हो इसे वापस ले लो और हमें वो गिफ्ट दो जो हमें चाहिए यानि कि हमारे फसलों के वाजब दाम की कानूनी गारंटी बस ना इस से और ना इस से कुछ कम आप इश्यूस को फैला क्यों रहे हैं बड़ी भोले पंसे देखिए इसमें क्या कहते हैं हाई हाई देखिए हमारे कृष्टी मंत्री का दिल कितना पसीज रहा है कितने परिशान हो रहे हैं बिचारी कह रहे हैं ये लोग अन्न दाताओं के पीछे छिपकर गांधी जी की प्रतिमा को क्षती पहुंचाते हैं पूज्य बापू का अपमान करते हैं हाई जिसे कहते हैं कौन न मर जाए इतनी बाते सुनके बीजेपी वालों को फूज्य बापू के अपमान पर बिचारों का दिल देखो एकदम खून आ रहा है इनके दिल से शरम नहीं आती आप लोगों को गौड से की प्रतिमा बनाने वाले महात्मा गांधी को हर तरह से अपमानित करने वाले आपके मध्य प्रदेश नरेंद्र तोमर जी आपके मध्य प्रदेश में आपकी पार्टी के लोग गौड से को पूछते हैं जो लोग गौड से का महिमा मंडन करते हैं उसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी फॉलो करते हैं आप गांधी जी की प्रतिमा का अप्मान, बापू के अप्मान की बात करते शोभा नहीं देता, अगर हिम्मत है बापू के अप्मान के बारे में चिंता करने की, तो खुल के बोलिए, गौड से हत्यारा था, देश द्रोही था, ऐसे व्यक्तियों की कोई पूजा इस देश मे नहीं होनी चाहिए, हिम्मत है तो बोलिए तो अमर जी, उसके बाद आके बापू का नाम लीजेगा, आपके मुँपे शोभा नहीं देता ये नाम, अठारवा जूट, कहते हैं, वोकल फोर लोकल हो रहा है, तो भारत के उत्पादों का बहिशकार का ऐलान करने वाले इन इ भारत के संकल्प के सामने बढ़ रहा है, और कुछ ऐसे तत्व हैं, जो कि वोकल फोर लोकल होने की बजाए, भारत के उत्पादों का बहिशकार का एलान करते हैं, तो अमर जी शायद सुना नहीं आपने, भारत नहीं बोला था हमने, अमबानी अडानी बोला था, या कि अमबानी बोलते हैं, आपको भारत सुनाई देता है, अडानी बोलते हैं, आपको इंडिया सुनाई देता है, बड़ी दिक्रत की बात है सब, अमबानी अडानी इंडिया नहीं है, ये देश का स्वाभिमान का प्रतीक नहीं है, और अमबानी अडानी को चुनौती देने व कमपनियों को भारत की आत्म निर्बरता और भारत के प्रतीक के रूप में समझते हैं उननीसवा जूट जवानों के लिए रसद ले जाने वाली ट्रेन रोकने वाले ये लोग किसान हो ही नहीं सकते तो ये पंजाब के जो हजारों लाखों किसान रेलवे को रोकने का कोई ऐलान नहीं था बार बार कहा था हम माल गाड़ी छोड़ना चाहते हैं आपने जिद की है कि अगर पैसेंजर ट्रेन नहीं चलेगी तो हम माल गाड़ी नहीं चलाएंगे प्यूश गोयल जी से जवाब पूछिए सर किसानों से क्यों पूछ रहे हैं आज भी माल गाड़ी को चलाने के लिए तयार है और अगर आपकी सरकार एक बार अपील करें कि सब बाइकाट को छोड़के किसानों जवानों के लिए किया जाए किसान संक्ठन सब को छोड़के फौज के लिए सेना के लिए जवानों के लिए कुछ भी करने को तयार होंगे प्यूश गोईल जी याद रखिए वो जिस जवान का नाम ले रहे है न वो किसान का बेटा है किसान को सबसे पहले उसकी चिलता है 19 जूट हो गए 20 वाँ और आकरी जूट ये सुधार भारती एक्रिशी में नए अध्याय की नीव बनेंगे देश के किसानों को और स्वतंत्र करेंगे सशक्त करेंगे नए अध्याय तो बनेगा ये तो बात मैं माहे मानता हूँ ये अध्याय काला अध्याय होगा ये सुनहरी अध्याय होगा तहां इसके बारे में दोराय जरूर हो सकती है। किसान को स्वतंत्र करेंगे। आपके सर के उपर से छपपर उठ जाए। तो कितने स्वतंत्र हो जाओगे। देखो निला आकाश दिखाई देगा, रात को चांदारे दिखाई देंगे। ये स्वतंत्र चाहिए। हाथ जोड़ के किसान कहरा है मोती जी, तोमर जी, हमें श्वतंत्र नहीं चाहिए। हमें श्वतंत्र वो चाहिए जिसमें मुझे पता और फसल लगाते समय कि मेरे को कम से कम इतना दाम तो मिलेगा अपनी मेहनत का आगर मैं मेहनत करूँगा, वो देने की बजाए, ये सुतंता नहीं, ये जो आप दे रहे हैं, परतंचता है, ये जो आप दे रहे हैं, कंपनी राज है, ये तीन कानून किसानों के लिए नहीं बने, आप भी जानते हैं, ये कानून उस बड़े बड़े एग्री बिजनेस के लिए बने हैं, जिसको आप भारत का प्रतीक बताते हैं, जिसको सवाल उठाते ही, आप कहते हैं, भारत के उपर हमला हो रहा है, उन लोगों के लिए बना है, ये सौगात नहीं है, सजा है, ये किसान के लिए सौगात नहीं है, अडानी अंबानी के लिए सौगात है, आप जिन्ता होती है। जब कृशी मंत्री किसानों को इतना जूट बोले, उसे किसानों की कितनी जिन्ता होगी। मुझे डर लगता है। मगर तोमर जी, ये जूट बहुत चलते वाला नहीं है जो कहते हैं न सौ सुनार की एक लुहार की। सू होगे। आज दिल्ली की चारों तरफ किसान कृड़े है, चारों तरफ किसान आवाज गुझा रहे हैं। एक बात कह रहे हैं। इन जूटों का, इन चिठियों का, इन तमाम पुलिंदों का कोई असर नहीं होगा, तो मर जी, आज सच गूंज रहा है, उचे स्वर में गूंज रहा है, उसे सुनना पढ़ेगा, आज भी सुननी जी, आप बात्चीत में सौम्मे हैं, इस तरहें की चिठियां लिखना आपको शोभा नहीं देता, मैं जानता हूँ आप पे उपर से दबाव कोगा, आपको चिठिय लिखवाई जा रही होगी, लेकिन कुछ तो अपना भी रखे इस चिठियों के अंदर, ये सच नहीं, आप भी जानते हैं। और तोमर जी, आपकी कुर्सी के पीछे कुछ लिखा रहता है, आपको याद है क्या है? सत्य में वजयते, सच की जीत होगी, और जीत होगी तोमर जी, आप भी देखेंगे, हम भी देखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, सत्य में वजयते।